जितने लोग प्रशांत किशोर को भोटकटवा कहा करते थे, उनको प्रशांत किशोर ने मुंहतोड़ जवाब दिया है। क्या कहा है प्रशांत किशोर ने, इसे इंडिया ब्लॉक और एनडीए गठबंधन दोनों को सुनना चाहिए। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। मैं आपको बता दूं, जितने लोग प्रशांत किशोर के ऊपर ये तोहमतें लगाते हुए नजर आ रहे थे कि प्रशांत किशोर 2025 के विधानसभा चुनाव में सिर्फ वोट काटने का काम करेंगे, उन्हें प्रशांत किशोर ने मुंहतोड़ जवाब दिया है। उन्होंने कहा है कि मैं किसी का वोट नहीं काटूंगा, बल्कि इंडिया ब्लॉक और एनडीए गठबंधन इन दोनों का सफाया कर दूंगा बिहार से। और उन्होंने ये भी कहा कि ऐसा वो इसलिए कह रहे हैं कि बिहार की जनता अब इन दोनों लोगों से उकता गई है, चाहे वो nitish kumar हो, तेजस्वी यादव हो या लालू परिवार हो, इन सभी लोगों से बिहार की जनता उकता गई है। और बिहार की जनता अब चाहती है कि कोई ऐसा इंसान बिहार का बागडोर संभाले जो वाकई बिहार में परिवर्तन लाने की कोशिश करता हो, और ये काम मैं करूंगा। इसके साथ उन्होंने ये घोषणा भी कर दिया कि 2 अक्टूबर को जन सुराज जो है वो पार्टी से एक दल में परिवर्तित हो जाएगा और पूरे 243 सीटों पे उनके उम्मीदवार जो हैं वो चुनाव लड़ेंगे और इस बार वो बिहार से एनडीए और इंडिया दोनों का सफाया कर देंगे और इस बार वो अपनी सरकार ही बनाएंगे। इस बात का उन्होंने जिक्र किया। साथ ही साथ उन्होंने बताया कि इस बात को अब बिहार की जनता को भी समझनी पड़ेगी कि भाई लोग सोचते हैं कि मेरे पास तो पैसे हैं, मेरा बेटा बेंगलुरु में जाके कमाई कर लेगा, पढ़ाई कर लेगा, लेकिन उनको इस बात की और जिम्मेदारी बढ़ जाती है और उनको ये उठाना पड़ेगा कि अगर नाव डूबेगा तो सभी डूबेंगे, उसमें अगड़ा पिछड़ा सब डूबेंगे, हिंदू मुसलमान सब डूबेंगे, गरीब अमीर सब डूबेंगे। और इस बात को यहाँ के अगड़ा को भी समझना पड़ेगा और पिछड़ा को भी समझना पड़ेगा। इस वजह से उन्होंने कहा कि इस बार जो है ये सभी, चाहे वो अगड़ा हो या पिछड़ा हो, हमारे साथ है और इस बार हम जो है वो बिहार से इंडिया और एनडीए का सफाया कर देंगे। मतलब एनडीए गठबंधन, चाहे वो चिराग पासवान की पार्टी हो, बीजेपी हो, nitish kumar का JDU हो या फिर लालू प्रसाद यादव का RJD हो, सीपीआई हो, कांग्रेस हो, इस बार बिहार की जनता किसी के साथ नहीं जाने वाली। इस बार बिहार की जनता हमारे साथ रहने वाली है। उन्होंने मुंह तोड़ जवाब दिया, कहा कि मैं किसी का वोट नहीं काटूंगा, बल्कि अपना वोट लेके आऊंगा, अपना जनाधार लेके आऊंगा और अपनी सरकार बनाऊंगा। जिसके बाद बिहार में सियासत तेज हो गई है और कहीं ना कहीं अब ये सब पार्टियां सोचने पे मजबूर तो जरूर हो गई है कि अगर जिस हिसाब से प्रशांत किशोर अपना एनालिसिस बताते आए हैं हर एक चुनाव में, अगर इस बार भी उनका एनालिसिस सही हुआ और उनकी पार्टी चुनाव जीत गई तो फिर क्या होगा? या फिर इस चुनाव में यह तो पक्का हो जाएगा कि प्रशांत किशोर की पार्टी जो है एक अहम भूमिका में नजर आएगी और हो सकता है इस चुनाव में वो गेम चेंजर के रूप में आपको दिखे। बाकी इस खबर को लेके, और अगर जन सुराज सत्ता में आता है तो प्रशांत किशोर जो है वो अगले सीएम होंगे बिहार के, इस बात को लेके आप क्या सोचते हैं, आपके जहन में क्या कुछ चल रहा है, कृपया कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट करके अपना विचार हमारे साथ जरूर साझा कीजिए। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।